नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel tour guide with Negi ji में। दोस्तों आज हम बात करेंगे गुरुग्राम में घूमने के 10 फेमस टूरिस्ट प्लेसेस के बारे में। इस शहर को पहले गुड़गांव के नाम से भी जाना जाता था। ये शहर दिल्ली से 32 किलोमीटर दूर है और बेंगलोर की तरह ही ये एक IT hub है। यहाँ पर कई बड़ी IT कंपनियों के ऑफिस हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर घूमने फिरने की भी कई जगहें हैं जहाँ पर लोग छुट्टियों में घूमना और एंजॉय करना पसंद करते हैं। तो चलिए फिर एक एक करके जानते हैं गुरुग्राम के 10 फेमस टूरिस्ट प्लेसेस के बारे में। इसमें पहले नंबर पर आता है kingdom of dreams. Kingdom of dreams Gurugram का सबसे फेमस टूरिस्ट प्लेस है, जिसको KOD के नाम से भी जाना जाता है। kingdom of dreams Gurgaon में स्थित भारत की पहली लाइव एंटरटेनमेंट और थिएटर वाली जगह है। यहाँ पर आप कई सांस्कृतिक नाटकों के मजे ले सकते हैं। ये जगह आपको संस्कृति, जीवन शैली और परंपराओं की एक यादगार यात्रा पर ले जाएगी। यहाँ जाने के लिए टिकट लेना पड़ता है, उसके बाद ही आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद अगले स्थान पर आता है दमदमा लेक। दमदमा लेक गुरुग्राम से 25 किलोमीटर दूर घूमने की एक अच्छी जगह है। अगर आप गुरुग्राम में किसी शांत जगह की तलाश में हैं तो ये झील एकदम बेस्ट प्लेस है। इस झील का निर्माण 1947 में अंग्रेजों द्वारा जल संचय के लिए किया गया था। आज ये एक फेमस पिकनिक स्पॉट है और यहाँ पर 190 प्रकार के देसी विदेशी पक्षियों को देखा जा सकता है। मानसून के दौरान यहाँ पर सबसे ज़्यादा विदेशी पक्षी देखे जाते हैं। इसके बाद अगले स्थान पर है शीतला माता मंदिर। गुड़गांव से 35 किलोमीटर दूर शीतला माता का एक प्रसिद्ध मंदिर है। यहाँ पर माता में श्रद्धा रखने वाले भक्तों की भारी भीड़ आती है। ये माता का एक शक्तिपीठ है और यहाँ मान्यता है कि यहाँ पूजा करने से सभी इच्छाओं की पूर्ति हो जाती है। इसके बाद अगले स्थान पर आता है सुल्तानपुर नेशनल पार्क। दोस्तों गुड़गांव से 14 किलोमीटर दूर सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी दिल्ली और आसपास के शहरों के लिए घूमने की बेस्ट प्लेस है। ये जगह गुड़गांव का एक प्रमुख पर्यटक स्थल है। अगर आपको पक्षियों को देखने का शौक है तो उसके लिए ये जगह स्वर्ग है, क्योंकि यहाँ पर पक्षियों की 250 से ज़्यादा प्रजातियाँ पाई जाती हैं। सर्दियों के दौरान यहाँ पर बहुत सी विदेशी पक्षियाँ भी नजर आती हैं। इसके बाद अगले स्थान पर है अप्पू घर। दोस्तों देश का पहला अप्पू घर 1984 में प्रगति मैदान के अंदर स्थापित किया गया था, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने किया था। इसके बाद 2008 में इसे बंद कर दिया गया और 2014 में हुड्डा सिटी सेंटर के पीछे इसको दोबारा खोल दिया गया है। यहाँ पे खेलने की, खाने की और शॉपिंग की उचित व्यवस्था है। फैमिली के साथ घूमने के लिए ये एक अच्छी जगह है। यहाँ पर जाने के लिए एंट्री टिकट लेना पड़ता है, उसके बाद आप यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद अगले स्थान पर आता है Aravali biodiversity park. Aravali biodiversity park Gurgaon से 21 किलोमीटर दूर एक शानदार पार्क है। ये भी गुड़गांव के पास घूमने की एक अच्छी जगहों में से एक है। इस पार्क में पक्षियों और जानवरों की 170 प्रजातियां और पौधों की 160 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं। तो अगर गुड़गांव के आसपास ऐसी जगह पर आप घूमना चाहते हैं तो यहाँ पर आ सकते हैं। इसके बाद अगले स्थान पर है ambience mall.
दोस्तों, ambience mall गुड़गांव का सबसे प्रसिद्ध मॉल है। इसकी खासियत यह है कि यहाँ पर नेशनल और इंटरनेशनल ब्रांड के लगभग सभी रिटेल स्टोर आपको देखने को मिल जाएंगे। ये जगह शॉपिंग पसंद करने वाले लोगों के लिए स्वर्ग है। इसके अलावा यहाँ पर खाने पीने के भी बहुत से ऑप्शन मिलेंगे। इसके बाद अगले स्थान पर आता है साइबर हब। दोस्तों, साइबर हब गुरुग्राम की एक शानदार जगह है जो कि अपने रेस्टोरेंट, पब और नाइट लाइफ के लिए जाना जाता है। दोस्तों, यहाँ पर भारत की फॉर्च्यून 500 कंपनियों के भी ऑफिस हैं। ये गुड़गांव की एक बहुत महंगी जगह है। यहाँ पर दोस्तों के साथ एक पूरा दिन बिताया जा सकता है। ये जगह cyber city के ठीक बगल में ही है। इसके बाद अगले स्थान पर आता है फारूक नगर फोर्ट। गुरुग्राम से 22 किलोमीटर दूर फारूक नगर किला है, जिसको 1732 में फौजदार खान द्वारा स्थापित किया गया था। ये कस्बा अपने नमक के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था। यहाँ पर कई ऐतिहासिक इमारतें और भवन आज भी हैं। यहाँ शीश महल, जामा मस्जिद, सेठानी की छतरी और कई हवेलियाँ हैं। ये जगह गुड़गांव के पास ऐतिहासिक जगहों को देखने की एक अच्छी जगह है। इसके बाद अगले स्थान पर आता है हेरिटेज ट्रांसपोर्ट म्यूजियम। भारत में भारतीय ट्रांसपोर्ट के इतिहास को देखने के लिए इस म्यूजियम की स्थापना की गई थी। ये म्यूजियम ऑटोमोबाइल, रेलवे, एरोप्लेन इन सब के पुरानी टेक्नोलॉजी को प्रदर्शित करता है। पुरानी गाड़ियों में इंटरेस्ट रखने वाले लोगों के लिए ये एक खास जगह है। ये स्थान गुड़गांव से 30 किलोमीटर दूर है। तो दोस्तों, ये तो हैं गुड़गांव के top 10 tourist places जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग घूमना पसंद करते हैं। और अब बात करते हैं कि यहाँ पे घूमने का बेस्ट टाइम कौन सा रहता है। तो दोस्तों, गुड़गांव में गर्मी भी बहुत ज़्यादा पड़ती है और सर्दी भी बहुत ही ज़्यादा पड़ती है। तो इसलिए अगर आप यहाँ पे घूमने का प्लान बनाते हैं तो सितंबर से लेकर नवंबर तक और फरवरी से लेकर मार्च तक का महीना यहाँ घूमने के लिए बेस्ट है। अगर आप सर्दियों में आएंगे तो उस टाइम पे भी बहुत ज़्यादा सर्दी यहाँ पे पड़ती है और गर्मियों में भी आते हैं तो बहुत भीषण गर्मी यहाँ की पड़ती है, जिस कारण आप ज़्यादा स्थानों पर नहीं घूम पाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ तक पहुँचे कैसे। तो दोस्तों, दिल्ली के बेहद नज़दीक होने के कारण यहाँ आप बस, ट्रेन और फ्लाइट तीनों ही साधनों से आसानी से पहुँच सकते हैं, क्योंकि दिल्ली तक आपको तीनों ही साधन आसानी से मिल जाएंगे और दिल्ली से मात्र 32 किलोमीटर ही ये दूर है, तो आप बड़े ही आसानी से टैक्सी लेके या बस से यहाँ तक भी पहुँच सकते हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा हमें ज़रूर बताना। हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम अपने इस चैनल पर ऐसी ही जानकारियाँ देते रहते हैं। दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।